नमस्ते बच्चों, आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel Hindi Wale Madsab पर एक बार पुनः स्वागत है। कक्षा-11 की हिंदी साहित्य विषय के लिए अभिव्यक्ति और माध्यम नामक पुस्तक के एक सी एक पाठ जिसका शीर्षक है diary likhne ki kala, इस विषय पर हम बात करेंगे, प्रश्नोत्तर देखेंगे और आप बने रहिए हमारे साथ, वीडियो पूरा देखिएगा। पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। डायरी लेखन किसे कहते हैं या डायरी लेखन से आप क्या समझते हैं? तो उत्तर में लिखेंगे, डायरी एक निजी और व्यक्तिगत दस्त या व्यक्तिगत दस्तावेज है जिसमें डायरी लेखक, और डायरी लेखक कोई भी हो सकता है, आप, मैं, हमारे घर वाले, हमारे शिक्षक साथी या कोई भी व्यक्ति। तो डायरी लेखक अपने जीवन में घटित कुछ अनुभवों, विचारों, घटनाओं या विशेष बातों का संकलन करता है। कि डायरी में क्या-क्या लिखा जाता है, तो अपने जीवन में घटित अनुभव, विचार और घटना या कोई विशेष बात किसी विशेष दिन हुई तो उसका जिक्र वो डायरी में करता है। अगला प्रश्न है, डायरी लेखन में किन-किन बातों का ध्यान रखना जरूरी है या डायरी लेखन के समय रखी जाने वाली सावधानियों के बारे में लिखिए। उत्तर लिखा है, डायरी लेखन में निम्न बातों का ध्यान रखना चाहिए। पहला, डायरी रात को सोने से ठीक पहले लिखनी चाहिए ताकि दिन भर की बातों को लिखा जा सके। इसका मतलब ये है कि ये नहीं कि आप सुबह उठे और कोई एक विशेष घटना हुई, आपको एक निजी कोई बहुत ही अच्छा अनुभव हुआ जिसको आप किसी के साथ शेयर करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते, लेकिन आप अपने डायरी में लिखना चाहते हैं तो सुबह दस बजे ही आपने डायरी लिख दी। हो सकता है उसके पश्चात पूरा दिन शेष रह गया और उस दिन भर के उस समय में आपको कोई और अनुभूति हुई और कोई विचार आपके मन में आए तो आप उसको फिर अलग से लिखेंगे। इसलिए उचित रहता है कि डायरी रात को सोने के ठीक पहले या सोने से पहले लिखनी चाहिए ताकि हम सभी बातों को एक साथ समावेश, सभी बातों का एक साथ समावेश कर सकें। दूसरा है, पृष्ठ के ऊपरी हिस्से पर तिथि, वार व लिखने का समय जरूरी लिखना चाहिए कि किस तिथि को लिख रहे हैं, आज का दिन क्या है, वार क्या है और लिखने का समय क्या है कि रात को नौ बजे, दस बजे, सवा नौ, सवा दस, इस प्रकार से। अगला प्रश्न पॉइंट है कि प्रत्येक दिन की डायरी के अंत में हस्ताक्षर भी करने चाहिए। और चौथा है, जहाँ तक संभव हो डायरी किसी पुराने वर्ष की डायरी या रजिस्टर में लिखनी चाहिए, क्योंकि एक क्योंकि आपने देखा होगा कि डायरी में हर रोज़ का एक पेज आता है और यहाँ पर तारीख और तिथि लिखी, दिनांक लिख, वो वार लिखा होता है। तो हम उस एक पृष्ठ में हो सकता है अपनी बातों को लिखना हमारे लिए संभव न हो, और किसी दिन ये भी हो हो सकता है कि डायरी में आधा पेज ही हम भर पाए और उसके बाद हमारे अनुभव, हमारी घटनाएँ, हमारी विशेष बातें खत्म हो गई। तो हम पुरानी डायरी या किसी पुराने रजिस्टर में लिखेंगे तो जितना पृष्ठ हमें मिलता है हम उसका उपयोग ही कर सकेंगे, और जहाँ से लिखना शुरू किया वहाँ नई तिथि, नया दिन लगाएंगे और उसके नीचे जहाँ वो पूरा होता है वहाँ पर उसकी हम अपने हस्ताक्षर कर देंगे और उसके ठीक नीचे से दूसरे दिन की डायरी शुरू कर सकते हैं।
तो जहाँ तक संभव हो डायरी किसी पुराने वर्ष की डायरी या रजिस्टर में लिखनी चाहिए, क्योंकि एक पृष्ठ में अपनी बातों को लिखने के दबाव से मुक्ति मिल जाती है। वरना हम पर दबाव रहता है कि एक ही पृष्ठ में हमें पूरी बात निपटानी है, हो सकता है हमारे अनुभव उस दिन के ज़्यादा रहे हों। अगला प्रश्न है, पॉइंट है कि डायरी की भाषा सहज, सरल व स्पष्ट होनी चाहिए। जिस भाषा का उपयोग आप दैनिक क्रियाक्रम में, दैनिक बोलचाल में करते हैं वही लिखें, वहाँ ज़्यादा विद्वान बनने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि डायरी एक व्यक्तिगत और निजी दस्तावेज है, वह आप किसी को दिखाने वाले नहीं है। हो सकता है किसी कारणवश बाद में दिखा दें तो एक अलग बात है। दूसरा पॉइंट, तीसरा प्रश्न है, व्यक्ति का खुद से साक्षात्कार कौन करवाती है? तो उत्तर में लिखेंगे, डायरी ही व्यक्ति का खुद से साक्षात्कार करवाती है, मतलब अंतरंग साक्षात्कार। डायरी लेखक की भाषा शैली कैसी होनी चाहिए? किसी भी डायरी लेखक की भाषा शैली उसकी स्वाभाविक शैली होनी चाहिए, उसे दिनचर्या में काम लेने वाले शब्दों का प्रयोग करना चाहिए। भाषा किसी भी प्रकार से बोझिल या बनावटी नहीं होनी चाहिए। अगला पॉइंट है, किसके द्वारा लिखित डायरी दुनिया भर में चर्चित है? मतलब किसी, किस व्यक्ति की लिखी हुई डायरी दुनिया भर में चर्चित रही है? तो जर्मनी की चौदह वर्षीय लड़की एनी फ्रैंक द्वारा लिखी गई diary, the diary of a young girl नामक डायरी दुनिया भर में चर्चित रही है। इस डायरी में हिटलर द्वारा यहूदियों पर किए जाने वाले अत्याचारों तथा एक लड़की की भावनाओं का वर्णन प्राप्त होता है। छठा प्रश्न है, the diary of a young girl किसके द्वारा व किस भाषा में लिखी गई? तो diary of a young girl नामक डायरी एनी फ्रैंक द्वारा लिखी गई। मूल रूप से यह डायरी डच भाषा में लिखी गई थी। कौन सी भाषा में? डच भाषा में। <clears throat> डायरी और आत्मकथा में क्या अंतर होते हैं? कि दोनों ही आत्मनिष्ठ, दोनों ही लेखन आत्मनिष्ठ होते हुए भी पर्याप्त भिन्नता लिए हुए होते हैं। डायरी किसी भी ताज़ा अनुभव के आधार पर लिखी जाती है, जबकि आत्मकथा किसी अनुभव के महत्व के आधार पर। आपको पूरे जीवन में पचास तरह के नए अनुभव हुए और आप आत्मकथा लिख रहे हैं, उसमें किसी किन्हीं दस अनुभवों के बारे में लिखते हैं, सभी नहीं लिखते हैं। वो जीवन की महत्वपूर्ण घटनाएँ होती हैं उन्हीं के बारे में, क्योंकि वहाँ जो आपका लेखन काल है वह बहुत बड़ा हो जाता है, तो उसमें से आप अच्छी घटनाएँ ही छांट कर लाएंगे या महत्वपूर्ण घटनाएं। और डायरी एक दिन का प्रतिफल होती है, तो एक दिन के प्रतिफल में आप दिन भर की बातें उसमें लिख सकते हैं। आत्मकथा किसी अनु, जबकि आत्मकथा किसी अनुभव के महत्व के आधार पर डायरी क्रमबद्ध रूप से लिखी जाती है, जबकि आत्मकथा क्रमबद्ध नहीं होती।
डायरी को निजी क्यों बताया जाता है या क्यों माना जाता है? उत्तर लिखेंगे, डायरी को व्यक्तिगत या निजी इसलिए माना जाता है कि डायरी लेखक अपने जीवन में घटित अनुभवों, विचारों व भावनाओं का संकलन करता है। वह उसे अपने हस्ताक्षर करने के बाद गोपनीय रखता है, वह किसी दूसरे को दिखाई नहीं जाती, इसलिए उसे निजी या व्यक्तिगत या गोपनीय माना जाता है। <clears throat> अगला प्रश्न है, डायरी लेखन क्यों जरूरी है अथवा डायरी लेखन की सार्थकता सिद्ध कीजिए। क्या डायरी लेखन आज भी प्रासंगिक है? इन तीनों प्रश्नों का उत्तर एक साथ है कि डायरी लेखन एक तरह का अंतरंग साक्षात्कार है। यह एक ऐसा साक्षात्कार या संवाद होता है जिसमें हम पूर्ण रूप से आज़ाद एवं औपचारिकताओं से मुक्त होते हैं। किसी प्रकार की कोई औपचारिकता नहीं करनी, कोई नमस्ते नमस्कार नहीं। जो बात हम किसी को बता नहीं सकते उसे डायरी में लिखा जा सकता है। ऐसा करने से व्यक्ति के दिल का बोझ हल्का हो जाता है, हम अपने आप को बोझिल नहीं महसूस करते। इसके अलावा अपने ही व्यक्तित्व के कई सर्द गर्म पहलुओं को फिर से छुआ जा सकता है। साथ ही डायरी हमारे व्यक्तित्व की कमजोरियों को दूर करके साक्षात्कार व परिष्कृत भी करती है, क्योंकि हमने डायरी लिखी और दो साल पाँच साल बाद उससे उसी पेज को हम पढ़ रहे हैं, तब हमें लगेगा कि यार हम उन छोटी छोटी बातों पर कितना झुंझलाहट कर लिया करते थे या किस प्रकार से हमारे व्यवहार में परिवर्तन आता था, लेकिन अब हमें यह नहीं करना है। तो इस प्रकार से हम अपने व्यक्तित्व की कमजोरियों को दूर करके और खुद को सशक्त एवं परिष्कृत कर सकते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि डायरी लेखन आज भी सार्थक व प्रासंगिक बना हुआ है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। नमस्ते, शुक्रिया, जय हिंद, जय भारत।